नमो नमो दर्शकों, कैसे हैं आप सब? बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल Riti Riwaz vijeta में। आज मैं आपको बताऊंगी कि जो रोटी बनाते समय हमें रसोई में किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, इसलिए मैं आपको आज डेमो करके ही बता रही हूँ ताकि आप वो सब चीज़ें देख लें। तो शुरू करते हैं, जिससे ऐसा माना जाता है कि रोटी बनाते समय अगर हम दो तीन चीज़ों का ध्यान रखें तो उससे हमारे घर में भी सुख शांति बनी रहती है, हमें कष्टों का सामना नहीं करना पड़ता। और यहाँ तक कि जो स्त्री रोटी बना रही है उसके पीहर और मायके में भी वहाँ पे भी संकटों का सामना नहीं करना पड़ता और वहाँ पे भी धन समृद्धि से वे परिवार परिपूर्ण रहता है। तो देखिए क्या करते हैं हम। सबसे पहले आप जब भी आप रोटी बनाएंगे तो आप गाय की रोटी निकालेंगे। गाय की रोटी मैंने पहले ही निकाल के रखी, मैं आपको दिखा रही हूँ जस्ट। गाय की रोटी आप चीनी डाल के निकाल सकते हैं या गुड़ डाल के। pehli roti आप सुबह नहा धो के जब आटा लगाएंगे तो pehli roti आप गाय के लिए निकालिए। उसके बाद में आप अपनी सारी रोटी बनाइए और जो last roti है आपकी, लास्ट वाली रोटी, वो आपने कुत्तों कुत्ते को देनी है। तो वो उससे कहते हैं कि जो कुत्ते को अगर आप देते हैं तो वो भी आपको आशीष देता है। अब मैं आपको बताती हूँ कि जो last roti है, मान लो आपने सारी रोटियां बना ली है अपनी, अब मेरे पास ये एक रोटी का लोई बच गई है, ये एक रोटी की लोई है और ये थोड़ा कम आटा है, मतलब ये आटा, मतलब इसकी एक रोटी भी नहीं बन सकती, तो फिर वो प्रॉब्लम है। तो क्या करना है, कभी ऐसा मत कीजिए कि इतने से आटे को आप रख दें या फिर इतने से आटे की छोटी सी रोटी बना दें। नहीं, आपने क्या करना है, आप इसी को मिला के, इसी में, इस लोई में ही मिला के आप इसकी एक मोटी रोटी तैयार कर दीजिए। क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि आप जो last roti है वो आपको कुत्ते को देनी चाहिए, तो आप इसके एक ही रोटी बना दीजिए। क्योंकि माना जाता है कि अगर आप जो थोड़ा सा आटा रख देते हैं, लास्ट की रोटी अगर मोटी बनती है तो जो स्त्री के जो पीहर वाले होते हैं उनके यहाँ पे जो उनके कभी पैसे की कमी नहीं रहती है, उनको कष्टों का सामना करनी नहीं करना पड़ता। और हमारी लोकल भाषा में कहा जाता है कि जो मायके की जो पीठ है ना वो हमेशा भारी रहती है। पीठ भारी रहने का मतलब है कि वो हमेशा उनके यहाँ पे पैसों की कभी कमी नहीं होती। तो आप इन चीज़ों का ध्यान रखें। तो ये तो हो गई रोटी बनाने की बात में। सबसे पहले आपने गाय की निकालनी है, लास्ट वाली आपने मोटी बनानी है या कुत्ते की, और वो रोटी आपने कुत्ते की निकालनी है। उसके बाद में दोस्तों मैं आपको बताती हूँ, बहुत ही आसान सा ट्रिक है। जैसे आपने रोटी बनाई, जैसे चकले पे आपने रोटी बनाई, तो अगर मैं इस चकले को उठाऊं, एक मिनट, तो अब आप देखेंगे, देखिए ये चकला मैंने उठा के रखा है, तो आप देख रहे हैं चारों तरफ ये आटे का एक वो गोल गोल चक्कर सा बन गया। इसको हम संकटों का चक्रव्यूह बोलते हैं जो बन गया। अगर आप स्लैब पे भी अगर आप रोटी बना रहे हैं तभी भी आपका ये बन ही जाता है ये शेप सा जो आटे का। तो दोस्तों हमेशा ध्यान रखिए, जब भी आप रोटी बना करके आप हट रहे हैं, वहां से आपने बना ली है रोटी वगैरह, तो आप हमेशा इस चक्कर को कभी ऐसे मत रहने दीजिए दोस्तों। इसको हमेशा अपने हाथ से जरूर साफ कीजिए। इसको माना जाता है कि ये जो ये संकटों का चक्रव्यूह होता है, आपको इसको जरूर साथ ही साथ साफ कर देना चाहिए। वैसे मेरी आदत है कि मैं बना के अभी आपको दिखाने के लिए कर रही थी, लेकिन मैं रोटी बना के हमेशा जो ये आटा है ना, ये इसको परात में डाल के और फिर उसको धोने के लिए रख देती हूँ। लेकिन फिर भी अगर ऐसा जल्दी जल्दी में कई बार नहीं भी हो पाता तो एक हाथ जरूर मार दीजिए उसके ऊपर, ताकि वो चक्कर हट जाए। इसे संकटों का चक्कर माना जाता है कि वो संकट हट जाए वहां, वो हट जाए वहां से। और ये करिए, ये छोटे से ट्रिक हैं दोस्तों, ये आपको जरूर करने चाहिए। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो गाय की रोटी आप निकालेंगे, आप कभी भी नमक की रोटी ना निकालें। बहुत से मैंने वीडियोस में देखा है, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगी, कि नमक की रोटी अगर निकालेंगे आप गाय के लिए तो वो बहुत अच्छा होता है, घर में बहुत बरकत होती है। नहीं, गाय को कभी नमक नहीं देना चाहिए। तो अगर आप आपके घर में अगर नमक सुबह सुबह नमक की रोटी खाई जाती है तो आप हो सके तो गाय के लिए जो एक या दो रोटी का आटा है वो आप बिना नमक का ही निकाल के रखिए दोस्तों। तो ये छोटी सी ट्रिक है जो मैं आपको बताना चाहती थी। अगर आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, इससे मेरा भी मनोबल बढ़ता है। मिलते हैं नई वीडियो में। नमो नमः दोस्तों।